नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vikas physical education study पर। मैं आपका साथी विकास लगातार बना हुआ हूं आपकी परीक्षा की तैयारी के लिए आपके साथ। और हमने ओलंपिक में प्राचीन ओलंपिक किया और उसके बाद ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के तीन चार पार्ट हैं और जो इसके अलावा विभिन्न प्रकार के ओलंपिक आज वो बताऊंगा आपको। चलिए दोस्तों, शीतकालीन ओलंपिक, शीतकालीन ओलंपिक कब शुरुआत हुई भाई इनकी? 1924, चारमोनिक्स, चारमोनिक्स कहाँ भाई? फ्रांस में, फ्रांस में, फ्रांस में इनकी शुरुआत हुई। और भारत ने कब भाग लेना आरंभ किया? 1964 से, 1964 से भारत ने शीतकालीन ओलंपिक में भाग लेना आरंभ किया। ओलंपिक में भाग लेना आरंभ किया। जो अगले जो 2018 के शीतकालीन ओलंपिक कहाँ हुए? 2018 शीतकालीन ओलंपिक, शीतकालीन ओलंपिक कहाँ हुए भाई? प्योंगचोंग, दक्षिण कोरिया, प्योंग चोंग, दक्षिण कोरिया। भाई इनका आपको बताना है कि इनका पितामह कौन था शीतकालीन का, वीडियो में कमेंट करके बताना। मैं पढ़ता हूं, नेट पे देखा है तो कुबर्टी नहीं दिखाता winter Olympics का भी। किसी को ये आपको इसका जवाब कोई और हो तो कमेंट में देना है। प्योंगचोंग दक्षिण कोरिया में हुए 2018 के। 2022 के कहाँ होंगे भाई? 2022 शीतकालीन ओलंपिक कहाँ होंगे? बीजिंग चीन में, बीजिंग चीन, बीजिंग चीन में होंगे 2022 के शीतकालीन ओलंपिक। शीतकालीन ओलंपिक की शुरुआत 1924 फ्रांस में, 1964 से भारत ने शीतकालीन ओलंपिक में भाग लेना आरंभ किया। 2018 के शीतकालीन ओलंपिक प्योंगचोंग में हुए। भारत के दो खिलाड़ियों ने भाग लिया भाई, भारत के दो खिलाड़ियों ने भाग लिया। 2018 के winter Olympics में प्रथम स्थान पर कौन रहा भाई? नॉर्वे, नॉर्वे एक बहुत ही सुंदर कंट्री है यूरोप की, और इसकी राजधानी है ओस्लो, और अर्धरात्रि का सूर्य भी नॉर्वे को कहा जाता है। कहाँ दिखाई देता है अर्धरात्रि का सूर्य? नॉर्वे में। उसकी अक्षांशीय स्थिति ऐसी है, देशांतर स्थिति और अक्षांशीय स्थिति ऐसी है कि वहाँ कई बार तो अठारह-अठारह घंटे का दिन होता है और कई का, कई बार अठारह-अठारह घंटे की रात, वो उसकी पृथ्वी की स्थिति के हिसाब से। तो भारत के दो खिलाड़ियों ने भाग लिया प्योंगचांग में और प्रथम स्थान पर रहा नॉर्वे, और 2022 के शीतकालीन ओलंपिक बीजिंग चीन में होंगे। 1924 चारमोनिक्स फ्रांस से ये चले, आरंभ हुआ इनका, और 1964 से भारत ने भाग लेना आरंभ किया। 2018 के शीतकालीन ओलंपिक प्योंगचांग दक्षिण कोरिया, नॉर्वे प्रथम स्थान पर, और भारत के दो खिलाड़ियों ने भाग लिया। 2022 के शीतकालीन ओलंपिक कहाँ होंगे? बीजिंग चीन में। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला है जो deaf Olympic. Deaf Olympic, इनकी भी शुरुआत 1924 में ही, इनकी भी शुरुआत 1924 में हुई deaf Olympic. ये किसके लिए होते हैं भाई? शीतकालीन ओलंपिक में तो सभी खिलाड़ी भाग ले सकते हैं। अगला है deaf Olympic. Deaf Olympic ये किसके लिए है भाई? ये मूक बधिरों के लिए है। किसके लिए हैं? मूक बधिर, जो गूंगे बहरे हैं। ये deaf Olympic किसके लिए है? गूंगे बहरों के लिए। कब शुरुआत हुई? 1924 में। 1924 में इनकी शुरुआत हुई। इनका पितामह deaf Olympic का, का जनक कौन है भाई? यूगिने रू-, रूबेंस। इसका जो जनक है कौन है? यूगिने रूबेंस। आपको ये मालूम होना चाहिए। और विंटर deaf Olympic की शुरुआत कहाँ हुई भाई? 1977 में। 1977 में इतना ज़्यादा डीपली आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये पूछा जा सकता है deaf Olympic इनका पितामह, क्योंकि पिछले जो एस्टेट हुए थे उनमें एक में पूछा गया था सर जो रो, जॉन रोसनजोफ किसके जन्मदाता हैं, कौन से खेलों के, तो वे हैं विंट youth Olympic के। और ये deaf Olympic के पितामह कौन है? यूगिने रूबेंस। मूक बधिरों के लिए है। 1924 में शुरुआत हुई। और भाई 2017 में कहाँ हुए? सैमसन, सैमसन, सैमसन में हुए 2000 टर्की में। सैमसन रूस या टर्की में, सैमसन में हुए भैया। 2021 में कहाँ होंगे? 2021 में होंगे कैक्सियोस डोसूल ब्राजील में भाई। थोड़े नाम अटपटे हैं भाई, ये याद करने थोड़े मुश्किल। सैमसन रसिया, रसिया में है या टर्की में है भाई? सैमसन टर्की है शायद, सैमसन टर्की में है या रसिया में, उटपटांग नाम है थोड़े से। 2021 में कैसियस डोसूल में ब्राजील में होंगे। deaf Olympic का पितामह आपको याद रखना है और 1924 में इनकी शुरुआत याद रखनी है जो मेन है, और ये भी पूछे जा सकते हैं ज़्यादा डीपली जाएगा तो। तो deaf Olympic 1924 में शुरुआत, इनका deaf Olympic का जनक यूगिने रिबन्स, और 2017 में सैमसन में हुए, और 2021 में कैसियोस डे सोल दो सूल में कहाँ ब्राजील में होंगे। आगे चलते हैं दोस्तों, पैरा ओलंपिक। पैरा ओलंपिक किन के लिए होते हैं भाई? पैरा ओलंपिक जो अपंग हैं, जो विकलांग हैं, उनके लिए होते हैं पैरा ओलंपिक। पैरा ओलंपिक किसके लिए हैं भाई? विकलांगों के लिए, विकलांगों के लिए हैं। कब शुरुआत हुई भाई? 1960 में, 1960 में शुरुआत हुई। भारत ने कब भाग लेना आरंभ किया? भारत ने उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अड़सठ में भाई, उन्नीस सौ अड़सठ में भारत ने भाग लेना आरंभ किया। अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक कमेटी की स्थापना, अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक कमेटी, थोड़े से मुश्किल नाम है भाई, बहुत देर लगेगी आपको, थोड़ा सा याद करना पड़ेगा। उन्नीस सौ नवासी सरबोन में, मुख्यालय इसका सरबोन में, सरबोन में हुई इसकी स्थापना। और भाई भारतीय पैरा ओलंपिक कमेटी, भारतीय पैरा ओलंपिक कमेटी की स्थापना भाई कब? उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे आपको याद रखना है दोनों, अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक कमेटी और ये भारतीय पैरा ओलंपिक कमेटी। और पैरा ओलंपिक का जनक, जनक कौन है भाई? लुडविग गुटमैन, गुटमैन इनका जनक है, आपको याद रखना है। पैरा Olympic, पैरा Olympics किसके लिए होते हैं भाई? पैरा Olympics होते हैं विकलांगों के लिए। कब शुरुआत हुई भाई? 1960 में शुरुआत हुई। भारत ने कब भाग लेना आरंभ किया? उन्नीस सौ अड़सठ में। अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक कमेटी की शुरुआत स्थापना उन्नीस सौ नवासी सरबोन में है, इसका मुख्यालय स्थापना भारतीय पैरा ओलंपिक कमेटी उन्नीस सौ बानवे में। पैरा Olympics का जनक आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। जनक कौन है? लुडविग गुटमैन। लुडविग गुटमैन इसके जनक हैं। कौन है भाई? लुडविग गुटमैन, आपको याद रखना है। और शीतकालीन पैरा Olympics की शुरुआत उन्नीस सौ छिहत्तर है शायद, लेकिन वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको ये याद रखना पैरा Olympics. और पैरा Olympics कहाँ होते हैं भाई? पिछले तीन चार आयोजनों से, पिछले तीन चार आयोजन से जहां ग्रीष्मकालीन Olympics होते हैं, जहां ग्रीष्मकालीन Olympics होते हैं। अब के बार के कहां हुए थे भाई? 2016 के पैरा Olympics Rio de Janeiro में हुए, रियो डी जेनेरो में हुए। इनमें कौन भाग लेता है? विकलांग। और अब वहां ही पिछले तीन चार आयोजन से वहीं हो रहे हैं जहां पर ग्रीष्मकालीन Olympics होते हैं। पैरा Olympics किसके लिए होते हैं? विकलांगों के लिए। जनक कौन है भाई? लुडविग गुटमैन है। 1960 में शुरुआत। भारत ने कब भाग लेना आरंभ किया भाई? उन्नीस सौ अड़सठ में। अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक कमेटी की स्थापना उन्नीस सौ नवासी सरबोन में। भारतीय पैरा Olympic कमेटी उन्नीस सौ बानवे, दो हजार सोलह के कहाँ हुए? रियो डी जेनेरो में। और भाई बीस के इक्कीस के जो जहां पे Olympics होंगे वहीं पे ये होते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, youth Olympic. Youth Olympic किसके लिए होते हैं? युवाओं के लिए होते हैं। इसमें सोलह या सत्रह साल के तक के बच्चे भाग ले सकते हैं youth Olympic में। तो भाई youth Olympic, youth Olympic किसके लिए होते हैं भाई? युवाओं के लिए, जो किशोर हैं उनके लिए होते हैं। सोलह या सत्रह में इसमें कितनी एज है? सोलह या सत्रह साल तक इसमें बच्चे भाग ले सकते हैं और इनका क्वालिफाई होता है। youth Olympic का जनक भाई, youth Olympic का जनक एस्टेट में पूछा गया भाई, जान रोसेन जाफ। जान रोसेन जाफ कौन है भाई? youth Olympic के जनक हैं। कब शुरुआत हुई भाई? 2010। कहाँ पर भाई? सिंगापुर में। सिंगापुर, ये 100% बताया जाता है सिंगापुर, शायद 100% शहरी लोग निवास करते हैं इसमें। छोटा सा देश है सिंगापुर। 2010 में सिंगापुर में प्रथम, प्रथम youth Olympics हुए भाई। 2018 के हुए ब्यूनस आयरस अर्जेंटीना। ये अर्जेंटीना की राजधानी है। अर्जेंटीना दक्षिण अमेरिका का एक देश है और फुटबॉल का खेल वहाँ प्रसिद्ध है। लियोनेल मेसी और डिएगो मैराडोना वहाँ से संबंध रखते हैं। और ब्यूनस आयरस ला प्लाटा नदी के किनारे है। कौन सी नदी के? ला प्लाटा। और मांस उद्योग के लिए ब्यूनस आयरस प्रसिद्ध है। आपको बता देता हूं 2022 के स्थगित हो गए किसमें भाई? 2026 में हो गए भाई स्थगित। कहां पर भाई? सेनेगल। डकार है, डकार सेनेगल की राजधानी है। आपको ये भी याद रखना है, राजधानियां भी आपकी साथ साथ याद हो जाएंगी। सेनेगल एक अफ्रीका का देश है और फुटबॉल का इसमें भी बहुत ज़्यादा क्रेज है। विश्व का सबसे लोकप्रिय खेल क्या है? फुटबॉल है। और प्रथम जो youth Olympics हैं युवाओं के लिए होते हैं, 16 या 17 साल की इनमें लिमिट है एज की। आपको 2018 में ब्यूनस आयरस में हुए, अर्जेंटीना में 2022 के 26 में स्थगित हो गए। कहाँ होंगे? डकार सेनेगल में। और youth winter Olympic, youth, youth winter Olympic, youth winter Olympic कब शुरुआत हुई? 2012। इंसबर्ग पर फर्स्ट कहाँ हुए भाई? प्रथम बार, प्रथम कहाँ हुए भाई? 2012 इंसबर्ग ऑस्ट्रिया में, ऑस्ट्रिया में ये हुए youth Olympic, youth winter Olympic भाई। और इनकी जो 2020 में कहाँ होने थे, होने हैं लुसियाने स्विट्जरलैंड, लुसियाने स्विट्जरलैंड।
में ये होने थे। और 2016 के कहाँ हुए? लीले हैमर, दो, 2016 के लीले हैमर में हुए। और आपको ये याद रखना है, youth Olympics का पितामह है सन, सर जॉन रोसन जॉफ। जनक 2010 में, ये आ सकता आपकी 2010 में इनका पहला आयोजन हुआ सिंगापुर में, 2018 के ब्यूनस आयर्स में, और 2022 के हैं जो स्थगित हो गए डकार सेनेगल में। Winter youth Olympic 2012 Innsbruck Australia, Austria में, 2016 के हुए लीले हैमर में, और 2022 के होंगे लुसियाने, 2020 के लुसियाने स्विट्जरलैंड में। आगे चलते हैं दोस्तों, special Olympic. Special Olympic किसके लिए होते हैं भाई? जो मानसिक रूप से विकलांग हैं, जो मानसिक रूप से विकलांग हैं। और इनकी शुरुआत कब हुई भाई? 1968 में। Special Olympics आपको याद रखना है, special Olympics कब शुरुआत हुई भाई? इनकी शुरुआत हुई 1968 में। इनका जनक पितामह कौन है भाई? यूनिस, यूनिस कैनेडी स्नाइवर। कौन है भाई? Eunice Kennedy Shriver special Olympic का जनक है। 1968 में प्रथम बार हुए भाई। और इनका जो special Olympics किसके लिए होते हैं भाई? मानसिक रूप से विकलांग। आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन आ सकता है, मानसिक रूप से विकलांग बच्चों के लिए, विकलांग के लिए होते हैं। 2019 में इनका आयोजन अबू धाबी, अबू धाबी में हुआ। और 2023 में कहाँ होगा भाई? बर्लिन में, बर्लिन जर्मनी, जर्मनी में होगा। यह है संयुक्त, अबू धाबी है संयुक्त अरब अमीरात, अरब अमीरात देश में है अबू धाबी। बर्लिन जर्मनी की राजधानी है, सप्री नदी के किनारे। 2023 के special Olympics होंगे। स्पेशल winter Olympics 1977 से माने जाते हैं, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Special Olympics इससे याद रखने योग्य हैं बातें। इनका जनक कौन है? यूनिस कैनेडी स्नाइवर। और किसके लिए होते हैं? मानसिक रूप से विकलांग के लिए। 1968 में प्रथम बार, 2019 में अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में हुई। भाई एक क्वेश्चन हो रहा था, youth Olympics में भारत का दल कितना था? youth Olympics में भारतीय कितने खिला, भारतीय दल में कितने खिलाड़ी थे? तो इसका आंसर था छियालीस, छियालीस आंसर था। ये एग्जाम में क्वेश्चन आया था। 2019 में अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में होंगे कौन से? Special Olympic. Special Olympic प्रथम बार उन्नीस सौ अड़सठ, यूनिस कैनेडी स्नाइवर इनका जनक था। मानसिक रूप से विकलांग बच्चों के लिए होते हैं। 2019 में अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में इनका आयोजन हुआ। 2023 के भाई, 2023 के कहाँ होंगे? बर्लिन जर्मनी में। बर्लिन सपरी नदी के किनारे है और जर्मनी की राजधानी है। और आगे चलते हैं, ये, ये क्वेश्चन आया था youth Olympic में भारतीय दल छियालीस खिलाड़ी थे भाई, एथलीट। तो दोस्तों Olympics से रिलेटेड मैंने ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्लियर करने की सोची और अपनी पूरी ताकत के साथ वीडियो बनाई है। भाई बर्डन ज़्यादा है, कुछ बुक्स में गलतियां हैं बहुत ज़्यादा भाई, फिर भी मैं मिनिमम गलतियां करने की सोचता हूं। गलती करने पर मुझे भी खुद दुख होता है। और आप चल कमेंट में बता दिया करो और पर्सनल मैसेज भी कर सकते हो ताकि हम अपनी गलतियों को आगे सुधार सकें। और हम लेकिन हम निन्यानवे पॉइंट नाइन हम सोचते हैं कि हमसे गलती ना हो, और बुक्स में इतनी गलतियां, हम इतना गलत पढ़ते हैं, फिर भी मैं बहुत कम गलतियां करने की कोशिश करता हूं। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको आगामी वीडियो मिलती रहे। कल हमना, हमारा राष्ट्रीय पर्व है स्वतंत्रता दिवस, उसकी सभी को शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।